इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते ह और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी। और इससे रक्त वाहिका के अंदर ठक्का बनने की संभावना कम हो जाती है। यह stroke आपके फेफ़डों में ठक्के यानि की फुफुसियांत, शलिता या अन्य रक्त वाहिकाओं यानि की घनास्त्रता से होने वाले नुकसान को रोकने या कम करने में मदद कर सकता है। यह इस बात की संभावना भी कम कर सकता है कि ठक्का के कुछ हिससे तूट कर शरीर के अन्य हिस्सों में चले जाएंगे। आपको इसे नियमित रूप से लेना चाहिए और इस दवा को प्रभावी बनाने में मदद करने के लिए उचित जीवनशेली में बदलाव करना चाहिए। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। डेबलेकसा 150 कैपसूल भोजन के साथ या बिना भोजन की ये इसे लिया जा सकता है। लेकिन बहतर ये होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए। डेबलेकसा 150 कैपसूल एक नया मौखिक ठकारोधी यानि की NOAC है। ये शरीर में रक्त के ठककों को बनने से रोक कर काम करता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन अन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।